आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, यहाँ पर आमार पास question है Find the length of tangent drawn from a point 3, minus 4 through a circle 2x square, plus 2y square, minus 7x, minus 9y, minus 13 equals to 0 ठीक है, तो सबसे पहले इसमें हम क्या करते है x square और y square के coefficient को 1 बनाते है जिसके लिए हम इस पूरी equation को 2 से divide करते है तो यहाँ से हमें s1 क्या मिल जाएगा करो, x square, plus y square, minus ये क्या मिल जाएगा 7 by 2x, minus 9 by 2y, minus 13 by 2 equals to 0, ये curve में लिया यहाँ से हमें ठीक है, तो यहाँ से हमारी length of tangent length of tangent ठीक है, ये हमारा s curve है, एक तरीके से ठीक है, length of tangent बराबर हमारा होता है root of s1, means इस curve में ये वाला point ने put करके under root ले लो, ठीक है, तो यहाँ से सबसे पहले s1 calculate करें, तो s1 हमारा कितना आ जाएगा, इसमें 3, minus 4 put कर दो, इस curve में, तो यह हमारा आ जाएगा 3 put किया हो, तो 3 square, plus minus 4 का वोल square minus 7 by 2 into, ये क्या जाएगा हमारा, x means 3 3, ठीक है, minus 9 by 2 into minus 4, minus 13 by 2, ये आ गया यहाँ से, तो ये हमारा कितना बन जाएगा, यहाँ से देखें तो s1 बराबर, 9 plus 16, फिर ये क्या जाएगा हमारा, ये minus 21 by 2 आ जाएगा, और यहाँ से 2 से 2 cancel होगा ये, तो ये 2 बचेगा, minus minus plus, तो ये plus का 18 आ जाएगा, और minus 13 by 2 आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ से देखें तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 9 plus 16 plus 18, वो हमारा कितना हो जाएगा, 43 minus, यहाँ पर हमारा पास कितना है, 21 है और 13 है, तो ये हमारा 34 हो जाएगा मायनस में मायनस 34 by 2 समय है 2 है तो यह कितना आग molecular43 मायनस यह 17 हो जाएगा तो 43 मायनस 17 हमारा कितना होता है 26 हो थिक तो यह हमारा आग्या है यहां से यह 26 तो यहां से हमारी length पराबर कितने आजाएगा root S1 जो कि हमारा root of 26 6 आ जाएगा, तो यह हो गया हमारा solution, thank you.